आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 7 का math excercise 15.3 हम स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि चैप्टर 15 का नाम है परिमाप एवं क्षेत्रफल। आज के वीडियो में हम excercise 15.3 को कंप्लीट करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित त्रिज्याओं वाले वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए और पाई का मान बाईस बटा सात लीजिए। ठीक है, हम इसकी बेसिक सब चीज़ें जानेंगे, जैसे कि वृत्त की परिधि, व्यास, त्रिज्या, ये सब क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने एक वृत्त का चित्र बनाया है और यहाँ पर मैंने परिधि, त्रिज्या और व्यास को भी दर्शाया है। परिधि को हम इंग्लिश में सर्कमफ्रेंस कहते हैं, ठीक है। ये वृत्त की परिधि का इंग्लिश है, ठीक है। परिधि को हम इंग्लिश में कहते हैं सर्कमफ्रेंस, व्यास को कहते हैं डायमीटर, त्रिज्या को रेडियस, ठीक है। यहाँ पर मैंने परिधि, व्यास और त्रिज्या का डेफिनेशन भी लिखा है। परिधि का डेफिनेशन हो जाएगा वृत्त के बाहरी किनारे के चारों ओर की दूरी परिधि कहलाती है। तो आप जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो वृत्त का चारों ओर का ये जो बाहरी किनारा है, ये जो पूरा वृत्त है, ठीक है, मतलब ये जो पूरा किनारा है वृत्त का, ये क्या कहलाता है, ये परिधि कहलाता है। फिर वहीं पर व्यास का डेफिनेशन दिया गया है, वृत्त की पूरी लंबाई जो किनारे से मध्य बिंदु से होते हुए दूसरी ओर तक जाती है उसे व्यास कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने व्यास को भी दर्शाया है। यहाँ से यहाँ तक की जो पूरी लंबाई है ये क्या कहलाएगा, ये व्यास कहलाएगा। यहाँ से यहाँ तक की पूरी लंबाई व्यास कहलाएगा, ठीक है। त्रिज्या, त्रिज्या वृत्त के मध्य बिंदु से वृत्त के बाहरी किनारे तक की लंबाई है। यह है वृत्त का मध्य बिंदु और यहाँ से यहाँ तक की लंबाई त्रिज्या कहलाती है, जिसको हम इंग्लिश में रेडियस कहते हैं। त्रिज्या को हम छोटी आर से सूचित करते हैं, व्यास को हम डी से सूचित करते हैं और वृत्त की परिधि को हम कैपिटल सी यानी बड़ी सी से हम सूचित करते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका बेसिक कॉन्सेप्ट। एंड चलिए हम देखते हैं excercise 15.3। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या दिया गया है कि निम्नलिखित त्रिज्याओं वाले वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए और यहाँ पर कह रहा है कि पाई का मान बाईस बटा सात लीजिए, ठीक है। इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, पहले हम फॉर्मूला देखते हैं एंड उसमें हमें क्या करना है, पाई का वैल्यू लेना है बाईस बटा सात। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपको चार क्वेश्चन दिए गए हैं, चलिए देखते हैं। तो मैंने आपको वृत्त का त्रिज्या, परिधि और व्यास के बारे में समझा दिया है। तो यहाँ पर ये जो दिया गया है ये क्या है, ये वृत्त का त्रिज्या दिया गया है और हमें वृत्त का परिधि निकालना है। तो वृत्त का परिधि निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा वृत्त की परिधि, इसका फॉर्मूला हो जाएगा two pi R, two pi R, ठीक है। यहाँ पर हम क्या देंगे, स्मॉल are देंगे। तो वृत्त का परिधि निकालने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू और बाईस का वैल्यू हमें कितना लेना है, बाईस बट्टा सात लेना है। तो पाई के जगह पे हम लिखेंगे यहाँ पर बाईस बट्टा सात, फिर इंटू आर, आर यहाँ पर आपको दिया गया है छप्पन एम एम, तो यहाँ पर हम लिखेंगे छप्पन, फिफ्टी सिक्स। अब इसको क्या करेंगे, इसको कटा देना है, सात आठ छप्पन हो जाएगा। सबको हम गुना कर देंगे क्योंकि ये सारा क्या है, ये सारा ऊपर में है, तो सारे ऊपर वाले को हम क्या करेंगे, गुना कर देंगे।
दो गुना बाईस गुना आठ। तो इन सबको हम साइड में यहाँ पर गुना कर लेंगे। बाईस गुने दो हो जाएगा चौवालीस और इसको आठ से गुना करेंगे, आठ चौके बत्तीस हो जाएगा, बाकी तीन, आठ चौके बत्तीस, यहाँ पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस का पाँच और ये तीन, तीन सौ बावन, तीन सौ बावन एम एम, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट नंबर का आंसर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में है सात सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पर फॉर्मूला लिख लेंगे, वृत्त की परिधि। फॉर्मूले को बार बार लिखने से क्या होता है कि फॉर्मूला आपको अलग से याद करने की जरूरत नहीं पड़ती है, फॉर्मूला आपको अपने आप याद हो जाता है। तो वृत्त की परिधि निकालने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, ठीक है। यहाँ पर हमें त्रिज्या दिया गया है तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू इंटू पाई की जगह पर हम लिखेंगे बाईस बटे सात और आर की जगह पर हम लिखेंगे सात, ठीक है। सात और सात कट गया, बाईस गुने दो हो जाएगा चौवालीस सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर थ्री में है इक्कीस सेंटीमीटर, ये त्रिज्या यहाँ पर दिया गया है, वृत्त की परिधि टू पाई आर, त्रिज्या यहाँ पर दिया गया है तो हम क्या लिखेंगे, two into twenty by seven, बाईस बटे सात हम पाई के बदले लेते हैं क्योंकि हमें पाई का मान कितना लेना है, बाईस बटे सात, ये आपके क्वेश्चन में ही दिया गया है। और आर का वैल्यू कितना है, इक्कीस, तो इसको कटा देंगे, सात दिया इक्कीस। अब इन सबको हम गुना कर देंगे, दो गुने बाईस गुना तीन, गुना करने पर हो जाएगा एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। नेक्स्ट है आपका अट्ठाईस एम एम, ये आपका त्रिज्या यहाँ पर दिया गया है, वृत्त की परिधि टू पाई आर, टू, फिर यहाँ पर बाईस बटे सात हो जाएगा और आर का वैल्यू हम लिखेंगे अट्ठाईस, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है। सबको गुना कर देंगे, दो गुने बाईस गुने चार, one seven six M M, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू में दिया गया है निम्नलिखित परिधि वाले वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें। देखिए क्वेश्चन नंबर वन में वृत्त का त्रिज्या दिया गया था और हमें परिधि ज्ञात करना था। क्वेश्चन नंबर टू में वृत्त का परिधि दिया गया है और हमें वृत्त का त्रिज्या ज्ञात करना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए यहाँ पर वृत्त का परिधि दिया गया है और हमें वृत्त का त्रिज्या मालूम करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे वृत्त की परिधि बराबर एक सौ चौवन मीटर। अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, वृत्त की परिधि का क्या फॉर्मूला होता है, two pi r, two pi r, और यहाँ पर बराबर में हम क्या लिखेंगे, परिधि लिखेंगे। वृत्त का परिधि दिया गया है एक सौ चौवन मीटर और वृत्त का परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. परिधि यहाँ पर मालूम है हमें, हमें निकालना है आर। तो पहले हम क्या करेंगे, देखिए टू पाई आर है तो दो गुना पाई के बदले में हम बाईस बटा सात लेंगे, बाईस बटा सात लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कह रहा है कि पाई का मान आप बाईस बटा सात लीजिए, लेकिन देखिए पाई का मान आप बाईस बटा सात भी ले सकते हैं या फिर थ्री पॉइंट वन फोर भी ले सकते हैं। ये दोनों पाई का मान होता है, पाई का वैल्यू होता है, ठीक है। तो इन दोनों में से आप कोई भी पाई का मान ले सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बाईस बटा सात ले रहे हैं, ठीक है। तो पाई के बदले में हमने लिखा बाईस बटा सात और गुना में हम लिखेंगे, गुना देखिए आर बराबर एक सौ चौवन मीटर। अब क्या करेंगे, आर यहीं पर रह जाएगा इसी साइड, और यहाँ पर हम लिखेंगे एक सौ चौवन। देखिए ये जो सात है, ये सात नीचे है, ये बराबर के इस साइड जाएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और दो और बाईस ये दोनों ऊपर है तो ये दोनों बराबर के जब इस साइड आएगा तो ये नीचे आ जाएगा, तो दो गुना बाईस हो गया। इसको हम कटाएंगे तो दो सत्ते चौदह और फिर ये दो सत्ते चौदह, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह सत्ते सतहत्तर। तो यहाँ पर ऊपर क्या हो गया, सात गुना सात यानी कि उनचास बटा दो। इसको हम क्या करेंगे, उनचास में हम दो से भाग करेंगे। यहाँ पर हम दो से भाग करते हैं, दो दूनी चार, फिर ये दो चौके आठ, एक बच गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर पॉइंट देंगे और यहाँ पर जीरो, दो पंचे दस, कितना हो गया, तो उनचास बट्टा दो का जब हमने दशमलव इसको भाग दिया तो इसका आंसर पॉइंट में आया, दशमलव में आया चौबीस दशमलव पाँच, दशमलव पाँच मीटर। ये हो गया आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में है परिधि यहाँ पर दिया गया 308 सेंटीमीटर। इसमें भी हमें वही करना है, वृत्त का त्रिज्या निकालना है, वृत्त का परिधि 308 सेंटीमीटर ये दिया गया है। वृत्त का परिधि का फॉर्मूला हो जाएगा टू पाई आर और यहाँ पर लिखेंगे बराबर देखिए हम 308 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो गुना बाईस बटा सात लिखेंगे और आर आर लिखेंगे यहाँ पर और बराबर में देंगे 308 सेंटीमीटर। आर इसी साइड रह जाएगा और 308 गुणे सात हो जाएगा, सात ऊपर चला जाएगा और दो और बाईस ये दोनों नीचे आ जाएगा। देखिए ग्यारह दूनी बाईस और ये ग्यारह से अट्ठाईस बार में कट जाएगा, ठीक है।
फिर ये हो जाएगा दो एकम दो और दो चौके आठ, फिर दो सत्ते चौदह, फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन क्या हो जाएगा सेंटीमीटर। हो गया आपका आंसर क्वेश्चन नंबर सेकंड का। थर्ड नंबर में दिया गया तीन सौ बावन सेंटीमीटर, ये वृत्त का परिधि है। वृत्त का त्रिज्या निकालने के लिए हमें वृत्त का परिधि का सूत्र मालूम होना चाहिए। तो वृत्त का परिधि का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर बराबर तीन सौ बावन सेंटीमीटर। वृत्त का परिधि हमें दिया गया है तो यहाँ पर हम लिख देंगे तीन सौ बावन सेंटीमीटर, ठीक है। अब दो गुना बाईस बटे सात, पाई के बदले में बाईस बटे सात और आर की जगह पे आर ही रहेगा और इधर लिखेंगे हम तीन सौ बावन सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए आर अपने ही जगह पे रहेगा, आर अपने जगह पे रह जाएगा और तीन सौ बावन गुने सात उधर जाएगा तो ऊपर चला जाएगा, क्योंकि सात इधर नीचे है, बराबर की साइड आएगा तो वो ऊपर चला जाएगा, और ये दोनों ऊपर है तो ये दोनों बराबर की साइड आने पे नीचे आ जाएगा, तो दो गुना बाईस हो गया, ठीक है। देखिए तीन सौ बावन में जब हम बाईस से भाग करेंगे तो आपका आ जाएगा कितना, सोलह, और सोलह को हम दो से कटा देते हैं, दो अट्ठे सोलह, आठ गुना सात, आठ सात हो गया छप्पन, छप्पन सेंटीमीटर। ये हो गया आपका आंसर क्वेश्चन नंबर थर्ड का। क्वेश्चन नंबर फोर में 220 मीटर ये वृत्त का परिधि दिया गया है। वृत्त का त्रिज्या में निकालना है, वृत्त का परिधि का फॉर्मूला हो जाएगा two pi r equal to two twenty metre, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए टू इंटू यहाँ पर बाईस बटा सात हो जाएगा और यहाँ पर आर बराबर दो सौ बीस मीटर। अब यहाँ पर हम करते हैं आर जो है वो अपने जगह पर रह जाएगा और इधर हो जाएगा दो सौ बीस गुना सात बटा दो गुना बाईस। अब इसको हम कटा देंगे, बाईस एकम बाईस, ये दस बार में कट जाएगा और ये हो जाएगा दो पंचे दस, ऊपर बच गया पाँच और सात, यानी कि आपका जो आर है वो निकल गया पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस मीटर, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो चुका है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है कि निम्नलिखित आकृतियों की परिमिति ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको तीन चित्र दिया गया है और इन सब की हमें क्या करना है, इसका हमें परिमिति ज्ञात करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इस तरह का चित्र दिया गया है और जब आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये आधा वृत्त का चित्र यहाँ पर दिया गया है। आधा वृत्त यानी कि जिसको हम अर्धवृत्त भी बोल सकते हैं। जब इसमें इस तरह से आप डॉट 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 करके इस तरह से मिलाएंगे तो ये पूरा वृत्त बन जाएगा। यहाँ पर देखिए ये पूरा वृत्त है और इसी का जब हम आधा कर देंगे तो इस तरह का चित्र बनेगा, ठीक है। तो ये जो अर्धवृत्त है, इस अर्धवृत्त का यहाँ पर त्रिज्या दिया गया है, यहाँ से यहाँ तक का माप हमें दिया गया है, यानी कि हमें त्रिज्या दिया गया है। तो इस अर्धवृत्त का त्रिज्या यहाँ पर दिया गया है और इससे हमें इसका अर्धवृत्त का परिमाप ज्ञात करना है। चलिए देखते हैं। देखिए अर्धवृत्त का त्रिज्या दिया गया है सात सेंटीमीटर और हमें क्या ज्ञात करना है, हमें अर्धवृत्त का परिमाप ज्ञात करना है, ठीक है। तो अर्धवृत्त का परिमाप, इसका फॉर्मूला होता है pi r plus two r, ठीक है। देखिए पाई के बदले में हम क्या लिखेंगे, बाईस बटे सात लिखेंगे। पाई का वैल्यू हम बाईस बटे सात ले रहे हैं और आर हमें मालूम है, आर यहाँ पर दिया गया सात सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम सात लिखेंगे और प्लस की जगह पे प्लस देंगे, टू है तो टू, और यहाँ पर इंटू और आर के जगह पे हम देंगे सात, यहाँ पर आर है तो सात देंगे इस जगह पे, ठीक है। आर का वैल्यू यहाँ पर सात दिया गया है। अब इसको सॉल्व करेंगे, सात और सात ये कट गया, और देखिए क्या क्या बचा, बाईस प्लस दो गुना सात, तो बाईस प्लस दो गुना सात चौदह, तो आपका कितना हो गया छत्तीस, छत्तीस सेंटीमीटर। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट नंबर का आंसर। जो फर्स्ट फिगर आपका दिया गया था क्वेश्चन नंबर थ्री में, उसका आंसर हो गया छत्तीस सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर थर्ड का ही दूसरा फिगर यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। इसमें भी आप देख सकते हैं, इसको जब आप ध्यान से देखेंगे इसके चित्र को तो ये भी अर्धवृत्त है, ये चारों जो है ये अर्धवृत्त है, ठीक है। और इस अर्धवृत्त का व्यास यहाँ पर दिया गया है, ये जो चौदह सेंटीमीटर लिखा हुआ है, इन चारों में ये क्या है, ये अर्धवृत्त का व्यास है, ठीक है। पूरा लाइन यहाँ पे आपको दिख रहा है, यानी कि ये अर्धवृत्त का व्यास दिया गया है। तो इसका हमें क्या निकालना है, इसका परिमाप हमें निकालना है। चलिए देखते हैं। प्रत्येक वृत्त का व्यास दिया गया है चौदह सेंटीमीटर, तो उसका हम क्या करेंगे, त्रिज्या निकाल लेंगे। त्रिज्या निकालने के लिए क्या करेंगे, चौदह बटा दो करेंगे, दो से भाग दे देंगे तो दो सौ चौदह, यानी कि त्रिज्या निकल गया आपका सात सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे, अर्धवृत्त का परिधि निकाल लेंगे। तो इस यहाँ पर हम फॉर्मूला लिखेंगे टू पाई आर और इसमें हम दो से भाग दे देंगे, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये दो और ये वाला दो, ये दोनों कट जाएगा, आपका बच जाएगा पाई आर बच गया। तो पाई के जगह पर हम लिखेंगे बाईस बटा सात और आर के जगह पर हम लिखेंगे सात, ठीक है। सात और सात ये कट गया, आपका बच गया बाईस, बाईस सेंटीमीटर। ये एक अर्धवृत्त का परिधि निकला, ठीक है। ये एक अर्धवृत्त का परिधि निकला है, यानी कि एक अर्धवृत्त का ये परिमाप निकला है। अब हम यहाँ पर लिखेंगे चारों अर्धवृत्त का परिमाप या फिर परिमिति, तो बाईस गुना चार कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हम चार अर्धवृत्त का परिमाप निकाल रहे हैं, तो बाईस, एक अर्धवृत्त का परिमाप जब बाईस निकला है तो बाईस को ही हम चार से गुना कर देंगे, कितना हो जाएगा अट्ठासी सेंटीमीटर। ये हो गया आपका आंसर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक वृत्त है और वृत्त का त्रिज्या दिया गया है सात सेंटीमीटर और हमें इसका क्या निकालना है, इसका हमें परिमिति या परिमाप निकालना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिख लिया है वृत्त का त्रिज्या दिया गया है सात सेंटीमीटर, वृत्त का परिधि हमें मालूम नहीं है, तो वृत्त का परिधि निकालने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. तो यहाँ पर हम लिखेंगे दो गुना पाई के बदले में बाईस बटे सात और आर के बदले में सात।
ठीक है, आर के बदले में हम सात लिखेंगे, सात और सात कट गया, आपका बच गया दो गुना बाईस यानी कि चौवालीस। तो वृत्त का परिधि आ गया आपका चौवालीस सेंटीमीटर। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहा है कि निम्नलिखित व्यास वाले वृत्तों की परिधि ज्ञात कीजिए। यहाँ पर चार क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर में चार क्वेश्चन है, चलिए एक एक करके सबको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर के फर्स्ट नंबर में दिया गया है वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर, ठीक है, और हमें निकालना है वृत्त की परिधि, की परिधि हमें निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर व्यास दिया गया है चौदह सेंटीमीटर, त्रिज्या निकाल लेंगे, त्रिज्या हम निकाल लेंगे। त्रिज्या निकालने के लिए क्या करेंगे, चौदह बट्टा दो करेंगे, दो सत्ते चौदह, तो त्रिज्या कितना निकला, सात सेंटीमीटर, ठीक है। देखिए ये हम आपको पहला मेथड बता रहे हैं और इसके बाद हम दूसरा मेथड भी देखेंगे जो इससे भी ज़्यादा आसान है। तो पहला तरीका तो ये है कि यहाँ पर आपको व्यास दिया गया है, उसका हम पहले त्रिज्या निकाल लेंगे और त्रिज्या निकालने के बाद हम वृत्त की परिधि निकालने का ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, टू पाई आर, ठीक है। अब हमने आर यहाँ पर निकाल लिया है, आर हमारा सात सेंटीमीटर निकल के आया है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे दो गुना बाईस बटा सात गुना आर कितना है, सात है, तो सात सात कट गया और दो गुना बाईस हो गया आपका चौवालीस सेंटीमीटर। ये हो गया आपका आंसर। इस तरह भी आप आंसर निकाल सकते हैं। ये आपका फर्स्ट मेथड है, ठीक है, फर्स्ट, ये आपका फर्स्ट मेथड हुआ। सेकंड मेथड में देखिए सारा चीज़ वही दिया गया है, यहाँ पर वृत्त का व्यास दिया गया है, वृत्त का परिधि हमें निकालना है, तो हम यहाँ पर वृत्त की परिधि निकालने का फॉर्मूला लगाएंगे pi D, pi D, only pi D. तो पाई की जगह पे हम बाईस बटे सात लिखेंगे, पाई की जगह पे हमने बाईस बटे सात लिखा और डी के जगह पे हम लिखेंगे चौदह, ठीक है, क्योंकि डी हमारा यानी कि व्यास जो है वो दिया गया है चौदह सेंटीमीटर, तो इसलिए हमने डी के जगह पर यहाँ पर चौदह लिखा। अब इसको क्या करेंगे, कटा देंगे, सात दूनी चौदह, तो बाईस गुना दो कितना हो गया, चौवालीस सेंटीमीटर। तो इस तरह से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। इन दोनों में से जो भी मेथड आपको आसान लगता है आप उस मेथड से इसको बनाइए, जो भी मेथड आपको समझ में आया है आप उसी मेथड से बनाइए, ठीक है। ये आपका फर्स्ट मेथड है और ये वाला सेकंड मेथड है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो यहाँ पर वृत्त का व्यास दिया गया अट्ठाईस सेंटीमीटर और वृत्त का परिधि हमें ज्ञात करना है और इसका फॉर्मूला होता है वृत्त का परिधि निकालने का पाई डी, क्योंकि यहाँ पर डी यानी कि व्यास ही दिया गया है, इसलिए हम ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगा रहे हैं। तो देखिए पाई के बदले में हम देंगे यहाँ पर बाईस बट्टे सात और डी हमें मालूम है, डी हम यहाँ पर लिखेंगे अट्ठाईस, इसको कटा देंगे सात चौके अट्ठाईस, बाईस गुना चार, चार दूनी आठ और चार दूनी आठ, अट्ठाईस सेंटीमीटर। ये हो गया आपका आंसर। यहाँ पर वृत्त का व्यास दिया गया छप्पन एम एम और वृत्त का परिधि ज्ञात करना है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बाईस बट्टे सात, पाई के बदले में बाईस बट्टे सात और डी हमारा है छप्पन, कटाएंगे सात तिया छप्पन और यहाँ पर हो जाएगा आठ दूनी सोलह का छः बाकी एक, फिर आठ दूनी सोलह और एक ये सत्रह, एक सौ छिहत्तर एम एम। नेक्स्ट है वृत्त का व्यास बयालीस सेंटीमीटर, तो ये भी बिल्कुल वैसे ही बनेगा। यहाँ पर पाई के बदले में हम बाईस बट्टा सात देंगे और डी के बदले में हम देंगे यहाँ पर बयालीस। अब इसको कटा देंगे सात छः की बयालीस, छः बार में, और इसको हम गुना कर देंगे छः दूनी बारह का दो बाकी एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, एक एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। ये हो गया आपका आंसर। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे question number five. Question number five में दिया गया है कि एक वृत्ताकार एल्युमिनियम सीट की परिधि 220 मीटर है, तो सीट की त्रिज्या तथा व्यास ज्ञात कीजिए। ठीक है, एक वृत्ताकार एल्युमिनियम सीट की परिधि 220 मीटर यहाँ पर दिया गया है, यानी कि वृत्त का परिधि दिया गया है और हमें निकालना है वृत्त का त्रिज्या और व्यास। और यहाँ पर हमें पाई का मान बाईस बटा सात यूज करना है। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए वृत्त है और क्वेश्चन में वृत्त का परिधि दिया गया है, यानी कि परिधि हम किसे कहते हैं, वृत्त का जो ये पूरा गोलाई जो है इसको हम क्या कहते हैं, परिधि। ठीक है, यानी परिमाप, परिधि या फिर परिमाप, यानी वृत्त के चारों ओर के माप को ही हम परिधि कहते हैं या फिर परिमाप कहते हैं या फिर परिमिति कहते हैं। ठीक है, तो परिमाप जो है यानी कि परिधि जो है वो दिया गया है कितना, 220 मीटर। ठीक है, और इसका हमें निकालना है त्रिज्या, वृत्त का हमें त्रिज्या निकालना है। तो केंद्र से यहाँ तक की जो दूरी होती है वो क्या कहलाता है, आर, यानी कि त्रिज्या। और जब इसी को हम पूरा यहाँ से यहाँ तक मिला देंगे पूरा, तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा डी यानी कि व्यास। ठीक है, तो हमें डी निकालना है और आर निकालना है, यानी कि व्यास निकालना है और त्रिज्या निकालना है। ये रहा आपका आर और ये पूरा का पूरा ये क्या हो जाएगा, ये व्यास हो जाएगा। तो हमें इसमें दो चीज निकालना है। एल्यूमिनियम सीट की परिधि 220 मीटर ये दिया गया है और हमें ज्ञात करना है वृत्त की त्रिज्या और वृत्त की परिधि।
तो यहाँ पर हम लिखेंगे वृत्त की परिधि, ये यहाँ पर दिया गया है 220 मीटर। वृत्त की परिधि के लिए क्या फॉर्मूला होता है, 2 पाई आर, और ये दिया गया आपका 220 मीटर। अब यहीं से हम क्या करेंगे, आर निकाल लेंगे, यानी कि त्रिज्या निकाल लेंगे। देखिए पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो गुना पाई के बदले में हम बाईस बटे सात लिखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में ही यहाँ पर कह रहा है कि यहाँ पर पाई के बदले में बाईस बटे सात हमें इसका यूज करना है, और आर की जगह पे आर ही रहेगा। यहाँ पर लिखेंगे 220 मीटर। फिर ये आर जो है ये अपने ही जगह पे रहेगा और यहाँ पर हो जाएगा आपका 220 गुना सात बटा दो गुना बाईस। ये जो है ये दोनों यहाँ पे आ गया नीचे और सात जो है उधर जाने के बाद ये ऊपर चला गया। अब इसको कटा देंगे, बाईस से ये कटेगा दस बार में और फिर ये दस जो है ये दो से कट जाएगा पाँच बार में, तो पाँच गुना सात कितना हो जाएगा, पाँच गुना सात हो जाएगा आपका पैंतीस मीटर, यानी कि आर बराबर आपका निकल गया पैंतीस, पैंतीस मीटर। ठीक है, ये हो गया आपका एक आंसर, आर आपका निकल गया है। तो यहाँ पर आपका आर निकल गया है। अब हमें निकालना है डी यानी कि व्यास। तो हम फिर से यहाँ पर लिखेंगे वृत्त की परिधि, की परिधि यहाँ पर कितना है, 220 मीटर है। तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे पाई डी। तो वृत्त का परिधि हमने यहाँ पर क्या लिखा, पाई डी इक्वल टू 220 मीटर। ठीक है, हमने जब क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व किया था आपने उसमें देखा होगा कि हमने यही वाला फॉर्मूला उसमें यूज किया था। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें व्यास दिया गया था और वृत्त का परिधि निकालना था, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें व्यास निकालना है। ठीक है, तो इसलिए हम इसी फॉर्मूले का यूज कर रहे हैं। तो अब हम लिखेंगे, देखिए पाई है यहाँ पर, तो इसके बदले में बाईस बटे सात और डी हमें मालूम नहीं है तो डी हमने लिख दिया और 220 मीटर हम यहाँ पर लिख देंगे। डी अपने जगह पे रह जाएगा और 220 मीटर यहाँ पे भी अपनी जगह पे रहेगा और सात जो है ये इधर आएगा तो ऊपर चला जाएगा और 22 नीचे आ जाएगा। अब इसको कटा देंगे तो ये 10 बार में कटेगा, 10 गुना सात हो जाएगा आपका सत्तर, सत्तर मीटर, यानी कि आपका जो डी है, डी निकल गया आपका 70 मीटर। ठीक है, ये हो गया आपका सेकेंड आंसर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में दो क्वेश्चन था और मैंने आपको दोनों क्वेश्चन बता दिया है। देखिए पहला तो हमें आर निकालना था यानी त्रिज्या निकालना था और दूसरा हमें व्यास निकालना था, दोनों हमने निकाल लिया है। और आप लोग जानते हैं कि व्यास का आधा त्रिज्या होता है। ठीक है, यानी कि ये जो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये त्रिज्या है, ये क्या है, ये त्रिज्या, यहाँ से केंद्र से यहाँ तक की जो लंबाई होती है वो त्रिज्या कहलाती है और, और केंद्र का जो पूरा लंबाई इसका पूरा जो माप होता है वो व्यास कहलाता है। तो त्रिज्या जो है हमेशा व्यास का आधा होता है। त्रिज्या क्या होता है, व्यास का आधा होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ जो आंसर निकला है बिल्कुल सही निकला है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया है और यहाँ पर हमने त्रिज्या और व्यास भी निकाल लिया है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर कंप्लीट हुआ। चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है कि एक वृत्ताकार घड़ी की मिनट की सुई की लंबाई छह सेंटीमीटर है। मिनट की सुई की नोक एक घंटे में कितनी दूरी तय करती है? और यहाँ पर हमें पाई का मान लेना है तीन दशमलव एक चार। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें कह रहा था पाई का मान बाईस बटा सात लेने के लिए। तो क्वेश्चन में पाई का मान जितना बोला जाए उतना ही हमें लेना होता है, ठीक है। जब आप बाईस में सात से भाग देते हैं तो यही उसका वैल्यू जो है तीन दशमलव एक चार निकल के आता है। तो किसी क्वेश्चन में आपको बाईस बटा सात मान रखने के लिए बोला जाता है और किसी क्वेश्चन में तीन दशमलव एक चार। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें पाई का वैल्यू तीन दशमलव एक चार ही रखना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स का फिगर बना लिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो कह रहा है कि घड़ी की मिनट की सुई की लंबाई छः सेंटीमीटर है, तो वही चीज़ यहाँ पर जो घड़ी का मिनट का जो सुई है वही यहाँ पर छः सेंटीमीटर दिया गया है, जो कि क्या है, ये वृत्त का त्रिज्या है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि मिनट की सुई की नोक एक घंटे में कितनी दूरी तय करती है। मतलब यह है कि यहाँ पर हमें वृत्त की परिधि ज्ञात करना है, वृत्त की परिधि हमें निकालना है। और पाई का मान हमें इसमें क्या यूज करना है, पाई का मान हमें यहाँ पर यूज करना है तीन दशमलव एक चार। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या यहाँ पर दिया गया है कितना, छः सेंटीमीटर। और वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि इसका क्या फॉर्मूला होता है, टू पाई आर. देखिए यहाँ पर आर दिया गया है इसीलिए हम ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगा रहे हैं। तो टू पाई आर है। अब यहाँ पर दो गुना पाई के बदले में हम क्या लिखेंगे, तीन दशमलव एक चार लिखेंगे। यहाँ पर हम बाईस बटा सात का यूज नहीं करेंगे क्योंकि क्वेश्चन में आपको बोल रहा है कि इस क्वेश्चन में पाई का मान तीन दशमलव एक चार लीजिए। तो पाई के बदले में हमने लिखा तीन दशमलव एक चार और गुना आर के बदले में हम लिखेंगे छः, आर का वैल्यू यहाँ पर दिया गया है छः। अब इन तीनों को हम गुना कर देंगे। आप चाहें तो सिंपली इन सबको गुना कर सकते हैं। जब हम इन तीनों को गुना करेंगे तो गुना करके आ जाएगा सैंतीस दशमलव छः आठ। आप इन तीनों को गुना करके देख सकते हैं। और ये क्या हो गया, ये सेंटीमीटर में हो गया, ये हो गया आपका आंसर। या फिर इसको आप क्या कर सकते थे, यहाँ पर था दो गुना तीन दशमलव एक चार गुना छः, इस तरह से था। तो यहाँ पर इसको दशमलव को हटा के यहाँ पर एक दे देते और इसके बदले में दो अंक है तो यहाँ पर दो जीरो दे देते, ठीक है। आप इसको कटा देते, आप दो पंचे दस, ये पचास हो जाता और ये दो एकम दो, ये कट जाता, फिर ये दो से कट जाता, दो दूनी चार और दो पंचे दस, और फिर ये भी कट जाता, दो एकम दो, और यहाँ पर हो जाता ये एक सौ संतावन ऊपर में, ठीक है। फिर इन दोनों को गुना करके आप पच्चीस से इसमें भाग दे देते, एक सौ संतावन गुने छः बटा पच्चीस, इन दोनों को गुना करते तो कितना होता, छः सत्ते बयालीस का दो और बाकी चार, छः पंच तीस, तीस और चार चौंतीस हो जाता, बाकी तीन, छः एकम छः और तीन नौ, नौ सौ बयालीस बटा पच्चीस। और जब आप नौ सौ बयालीस में पच्चीस से भाग देंगे तो आपका इतना ही आंसर आएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से बना सकते थे या फिर इस तरह से डायरेक्ट आप इसको गुना कर सकते थे। आप किसी भी तरह से बनाते तो आपका आंसर सेम ही आता। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है एंड I hope आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।